नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल ग्लोबल सेयर में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप अपनी घर बैठे ओनलाइन गैस कैसे बुक कर सकते हैं इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है और भारत गैस टाइप करना है भारत गैस टाइप करेंगे तो यह एप्लिकेशन आ जाएगी इसे आप इंस्टोल कर लेंगे अपने मोबाइल में मैंने यह पहले इसे ही इंस्टोल की हुई है अब हम इसे ओपन करते हैं ओपन करने पर ऐसे आ जाएगा अगर आपका भारत गैस का है तो वह अच्छी बात है कर लिया है तो यहां पर यह टैब आ जाती है यहां पर सब कुछ लिखा हुआ है और इमर्जंसी हैल्प लाइन शर्विस रिएस्ट यहां पर आती है रिफिल इस्ट्री अपने जितनी भी अभी तक गैस कितनी बार उठाई है कब कर उठाई है डेट में यह सब आ रहा है 27 12 अक्टूबर 18 14 दिशंबर 3 जन्वरी 13 जन्वरी 20 जन्वरी 10 मार्च 27 अप्रेल 14 जून 16 जुलाई और तीन तीन तारिक नुबा महिना 2019 की है अब हम इसमें गैस बुक करने के लिए क्या करेंगे क्विक बुक एंड पेपर क्लिक करेंगे हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे अलो वाल्या गैस सर्वेस कस्टोमर नेम सुबेपाल अब हम सब्मिट रिक्वेस्ट करेंगे यह लिखा गया है यह देखिए confirm booking if you do not make payment online after booking your delivery will converted as COD automatically यानि कि अगर booking करने के बाद आप online payment करना चाते हैं तो payment कर सकते हैं लेकिन अगर आप online payment नहीं करेंगे तो आपकी जो booking होगी जो उसका payment होगा वो आपको cash on delivery यानि कि जब आप cylinder लेंगे या cylinder की delivery आपके घर पर होगी तो आपको automatically COD में यह cash payment करना और अब हम इसे booking now book now पर click करेंगे यह देखे यह book हो चुका है यहाँ पर refill ID और order number हमें मिल चुका है booking date 3 October और booking clear date 29 सितंबर pending refill 600 रुपे का cylinder हो चुका है जिसकी cost है अब 601 रुपे के तकरीवन तो दोस्तो इस परकार से आप घर बैठे आसानी से online अपने mobile में application के जरिए अप application मेरे mobile में पड़ी हुई है यह भारत gas इस तरीके से आपकी booking हो चुकी है अब बस इसमें इतना ही है वीडियो में आपको पता चल गया होगा कैसे आप कर बैठे आसानी से अपनी gas book कर सकते हैं अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे channel global share को subscribe जरूर कर धन्यवाद दोस्तो